प्रभातकाबर.ड़कॉम विश्वास्वही रवतार नई सराइकिला खरसावा जीला मुख्याले से करीब 30 किलो मीटर की दूरी पर बहाड़ियों की तलहटी में बसा है राईजेमा गाउं खरसावा प्रखंड की जनजाती बहुल राईजेमा गाउं में तयार और्गनिक हल्दी इन दिनों लोगों की सिहत सुधार रहा है सामान्य तोर पर हल्दी में करीब 2-5 फिस्ती कर्क्यूमीन होता है परंतू राईजेमा की और्गनिक हल्दी में 7 फिसत से अधिक कर्क्यूमीन पाया गया है यही इस हल्दी की विशेष्ता है यहां के आदिवासी समुदाय के लोग बिना किसी औरवरक के ही पारंपरिक तरीके से हल्दी उप जा रहे हैं अब राईजेमा गाउं की हल्दी को देश के विभिन छेत्रों में लोग खुब पसंद कर रहे हैं भारत सरकार के जनजाती मंतराले की उपकरम ट्राइफ्रेंट के जरिये यहां के हल्दी को देश भर के बाजारों में पहुँचाया जा रहा है राईजेमा की ओर्गनिक हल्दी अब ट्राइफेट के आउटलेट में मिलने लगी है यहां के हल्दी की गुनमत्ता अच्छी है इसके बावजूद वर्सों से यह इलाका बाजार के लिए तरस रहा है अब महिला स्वेम सायता समुह के माध्यम से बाजार ठून रही है हल्दी में सक्रिय तत्व करक्यूमीन पाया जाता है यह दर्द से आराम दिलाता है और दिल की बिमारियों से सुरक्षा रखता है यह तत्व इंसुलीन लेवल को बनाए रखने और डाइपोटीज की दवाओं के असर को बढ़ाने का भी काम करता है हल्दी में एक अच्छा एंटियोक्सिडेंट है इससे पाये जाने वाले फ्री रेडिकल्स डैमेज से भी बचाता है खरसावा के राइजेमा से लेकर कुचाई के गुमियाडी तक पाडियों की तलहटी पर बसे गाउं में बड़े पैवाने पर परमपरागत तरीके से हल्दी की खेती होती है पहाडी शेत्र में रहने वाले इस बड़ी संख्या में आदिवासी समुदाई के लोग हल्दी की खेती से जुड़े हैं पहाडी शेत्र होने के कारण हल्दी की खेती के लिए या अनुकूल भी माना जाता है सराइकेला खरसावा से शचिंद्र कुमार दाश की रिपूट